अलो फिरेंट जी के अपिक्स में आपका स्वागत है आज का यह टोपिक बहुत धर्म संगीती पर आदारी थे आज हम लोग इस टोपिक से समधित महत्पून बिंदू को समझने की कोसिस करेंगे इसके अलावा इसे ट्रिक के मादेम से भी याद करेंगे चली शुरू करते है आज की टोपिक यहां पर हम लोग बहुत संगीती एवं उससे समधित महत्पून जनकारी को समझेंगे चली पर्थम बहुत संगीती के बारे में समझते हैं पर्थम बहुत संगीती 483 इसापुरु में हुआ था इसका यह जों राजगरी के सब्तकर्निक गुपा में हुआ दोस्तो है आपर सब्तकर्निक गुपा और राजगरी दोलों को दयाय में रखना है इस समयलन के अदेच महा कासियप को बनाया गया था जख्की यह समयलन अगासए सत्रु के सासनकाल में हुआ अजासद्रु हर एकवंज के परमुक सासक थे आई समझते है कि इस समयलन में महत्पुनकार क्या हुए थे इस समयलम ने बूद के उपदेशों का संकलन सूथ-पिटक में किया गया था यहाँ पर आपको उपदेश और सूथ-पिटक को याद रखना है अब समझते कि एकजाम में किस प्रकार के प्रसन आते हैं एकजाम में प्रसने पूछे गया कि ब कि ने पिटक को याद रखते हैं तो असानी से इसका अंसर दे सकेंगे चलिए इन सभी को दोबरा याद करने की कोसिस करते हैं पर्थम बहुत संगीती 483 सापुर में हुआ था यहाँ पर महत्पुन बिंदू याद रखी कि 433 सापुर में महत्पुन बूद की मिर्तु पर्थम बहुत संगीती में अधेच महा कस्याप को बनाया गया था जबकि उस समयतात कालीन सासक अजासत्रू थे इस संभीलन में दो महत्पुन कार हुए थे पहला बूद के उपदेशों का संकलन सूथ पीटक में किया गया था दूसरा बहुत बीचियों के लिए बिने प कामीर देखने को मिलता है एह समयन सी सुनागमंस के सासक काला सोग के काल में हुआ था इस समयलना बीचों मतभेथ के करान बहुत संग में विवाजन हो गया था इसका विवाजन दो भागों में अस्तविर और महा संगिक की रूपमें हुआ था आता इंस वी मालपुन बिन् इसी सम्मेलन में बहुत संग दो भागों विवाजित हो गया यह विवाजन अस्तवीर एवं मा संगित के रुप में किया गया था प्रितिय बहुत संगिती का योजन दो से कावनी सापूर में हुआ था इसका योजन ब्यार के पाटली पुत्र में किया गया था इस सम्हेलन के अधेच्ता मोगली पूतिष द्वारा किया गया था, जब कि उस समेछ ताथ कलीज साँसक महुर वंक के असोग थे, इस सम्हेलन में अध्यम पिता का संकलन किया गया था, दोस्तों सभी बोध संगुति के मलपुन कार को जरू देयान में रखिए, इरितिये बो इसंवी में हुआए में इसके पहले तीनों संगीती का यजन इसापुर में हुआ था। मिख किया गया था. इसका यजन कस्मीर के कुंडालवन में हुआ था. इस समयलन में अध्यच-वशूमित्र हैन उपाध्यच-अस्भुगुष को बनाया गया था। जबकि यह संगीती कुसानवंस के सासक कनिस्क के सासनकल में हुआ था, यहां पर कासे कनिस्क और कासे कुसान को याद रखना है, इसी परकार कासे कुंडालवन और कासे कस्मीर याद रखना है, इस समयलम में बहुत दर्म दो भागों में विवाजित हो गया था, एक ते हीन य का ऐचन चारशोत्यत्ति इसे पूरम में दूसरी बोस संगीती का योजन किया गया एहां पर इन दोनों संभिलन में 100 वर्स का अंतर है 008 Misafu perpetual थिसरी संगीती का योजन किया गया यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि इन चारों में से तीन कायोजन इसापुर में किया गया है जबकि चतुर संगीती पर्थम सताथी में हुआ है यहाँ पर दो सो एकामन का अंतिम डिजिट एक है इस एक को यहाँ से जोग कर याद रखना है इन सभी तीती को दो गुरूप में याद रखिए फास्ट गुरूप में चारसो तेरासी और तीनसो तेरासी को याद रखिए जबकि सेकंड गुरूप में दो सो एकामन और एक को याद रखिए इन चारों में से तीन कायोजन इसापुर में हुआ है जबकि अंतिम संगीती इसी में हुआ है उमीद करता हूँ कि आपको असानी से याद हो जागा अब हम लोग आयोजन अस्थल को याद करेंगे इसके लिए आपको यहाँ पर कुछ सब्द को याद रखना है जैसे ग्री, साली, पुत्र, एवंबन इन चारो सब्दों को याद रखिए इन सभी सब्दों करने मायन आयोजन अस्थल के नाम से हुआ है इसे याद करनेंगे लिए सबसे अच्छा ट्री के भगवान बूत के जीवन को याद रखिए हम लोग जानते हैं कि मात्माबूत की साधी राजा के घर में हुआ था यहापर आपको ग्री से राजगरी को याद रखना है यहापर ग्री का अर्थ घर होता है इसके बाद आपको साली सब्द को याद रखना है यहाँ पर इसी याद करने के लिए आपको ध्यार में रखना है कि मात्मा बूत की एक साली थी, अता साली से आपको बैसाली याद रखना है, इसके बाद आपको पूत्र याद रखना है, हम लोग जानते ही कि मात्मा बूत की एक पूत्र थे जिनका नाम राहूल था, यहाँ पर आपको पुत्र से पाटली पुत्र याद रखना है, अंत में आपको वन याद रखना है, मात्मा बूद्ध बहुत ही कम उमर में घर को त्याग दिये थे, इसके बाद हो अग्यान की खोज में वन चले गए थे, यहां पर वन से कुंडलवन याद रखना है, इस प्रकार प इस ट्रिक के मादेम से असानी सियाद हो जाएगा, यहां पर अगला ट्रिक सासन काल के लिए है, आपको सिरफ यहां पर अकाया की याद रखना है, यहां पर आ से आजा सत्रू को याद रखना है, सेकंड कास से काला सोक को याद रखना है, थर्ड आ से आ सोक को याद रखना और अंत में कासे कनिस्क को याद रखना यहां पर इस ट्रिक में दो स्थान पर आया हैं, चलिए इस confusion को दूर करतें, यहां पर पर्थम संगीती का ऐसन अजासातरु के काल में हुआ था, यहां पर आपको याद रखना है कि आपका पर्थम सत्रु आंता, इस परकार आवाला confusion दुर हो जागा आईई से दोबारा याद करते हैं पर्तम संगीती का अजन si के काल में tell संगीत के सिंकिंस के काल में मैं म्य सब्सक्राइब करता हूं कि इस ट्रिके माधम से हसाले से रहाज इसे याद करने के लिखेवल आपको प्राक्टिस करने की जुरूत है। दोस्तो आज के वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जुरू लिखे। यदि आज के वीडियो पसंद है तो लाइक से रिकमेंट्स करना मत बूलिए। मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नई टोपिक के साथ। सब तक लिए थैंक यू धन्यवाद।